तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों और भाइयों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदलना। यानी दशमलव भिन्न आपको दिया गया होगा, आप उसे साधारण भिन्न में कैसे बदलेंगे, तो आइए उसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। चलिए, मेरा जो पहला एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल है 2.5। यह एक दशमलव भिन्न है। अब इसे हमें साधारण भिन्न में बदलना है तो हम कैसे बदलेंगे। देखिए, हम 2.5 इसको बटा हम एक लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि किसी भी संख्या को अगर एक से भाग दिया जाए तो उस संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका मतलब वही संख्या लिखी हुई है। अब देखिए इसका तरीका क्या है, आप दशमलव को यहाँ से हटाएंगे। अब आप जब दशमलव को हटाएंगे तो दशमलव के दाईं तरफ कितने अंक हैं? एक अंक है। दशमलव के बाद यानी दाईं तरफ कितने अंक हैं? एक अंक है। तो हमको हर में एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा। अब यहाँ हमने दशमलव को हटा दिया, दशमलव को हटा दिया तो कितना लिखा है? पच्चीस। लेकिन क्या हुआ, जो हर था उसमें हमें एक जीरो बढ़ाना पड़ा क्योंकि दशमलव के दाईं तरफ एक अंक था। अब ये पच्चीस बटा दस, ये देखिए एक दशमलव भिन्न है ना, दशमलव भिन्न की क्या पहचान है, हमने एक अलग से वीडियो इसका बना रखा, आप हमारे प्लेलिस्ट में आकर के उसको देख सकते हैं। दशमलव भिन्न की ये पहचान है जिसका हर दस, सौ, हज़ार, दस हज़ार यानी दस या दस के घात के रूप में हो, उसे हम दशमलव भिन्न कहते हैं। तो ये दशमलव भिन्न का दूसरा रूप है। अब यहीं पे आपको नहीं छोड़ देना है। दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदलने के लिए क्या किया जाता है, हमने देखिए पहले क्या किया, एक से भाग दिया, फिर उसके बाद दशमलव हटाया, उसके बाद क्या करना होता है, इसको सरलतम रूप में लिखना होता है। अगर इसका अंश और हर किसी एक संख्या से कट रहा है तो उसको काट दीजिए। जैसे देखिए पाँच दूना दस और पाँच पंजे पच्चीस, तो कुल मिलाकर के क्या आया, पाँच बटे दो। तो इस दशमलव जो भिन्न थी उसको हमने साधारण भिन्न में बदल दिया तो कितना आया, पाँच बटे दो। चलिए हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है जीरो दशमलव एक पाँच। दशमलव के दाईं तरफ के अंक को हम एक एक करके पढ़ते हैं, यानी कि दशमलव पंद्रह पढ़ेंगे। अब क्या करेंगे, जीरो दशमलव एक पाँच इसको हम एक से भाग दे सकते हैं क्योंकि किसी भी संख्या में अगर हम एक से भाग दें तो उस संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए हमको दशमलव को यहाँ से हटाना है, तो हटाएंगे तो हमें दशमलव के दाईं तरफ जितने अंक हैं उतने जीरो बढ़ाने पड़ेंगे। तो ये हट गया, भाई जीरो लिख दें तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, किसी भी संख्या के आगे अगर जीरो लिखा है तो इसका मतलब ना के बराबर है। तो यहाँ पंद्रह बचा और इस हर में हमें कितना जीरो बढ़ाना होगा, दशमलव के दाईं तरफ जितने अंक थे, तो दो अंक थे हमें, इसलिए यहाँ दो जीरो बढ़ाने पड़ेंगे। अब बचा कितना यहाँ पंद्रह बटे सौ। अब इसको सरलतम रूप में लिखिए, देखिए कट रहा है, पाँच तिया पंद्रह और पाँच बीस सौ, तो कितना आया तीन बटे बीस, यानी जीरो दशमलव एक पाँच। इसको हमने साधारण भिन्न में बदला तो तीन बटा बीस आया। चलिए हम तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं। तीसरा एग्जाम्पल है वन दशमलव टू फोर। अब चलिए वन दशमलव टू फोर इसका बटा एक लिख सकते हैं और दशमलव को हटाएंगे तो दशमलव के दाईं तरफ दो अंक थे, इसलिए हमें यहाँ दो जीरो बढ़ाने पड़ेंगे। अब देखिए किसी संख्या से कट रहा है, कट रहा है, दो पचसहियम सौ और दो छक बारह और दो दूना चार। अब आया बासठ बटे पचास, लेकिन ये पुनः कट रहा है, देखिए फिर कट रहा है, दो तिया छः और दो इक्कम दो और दो पच्चीसहियम पचास, तो क्या आया इकतीस बटा पच्चीस। आपको सरलतम रूप में लिखना है, ये काट पीट कर इसको आपको सरल करके ही लिखना है। चलिए चौथा जो उदाहरण है तीन दशमलव छः नौ एक। अब यह एक दशमलव भिन्न है, इसको साधारण भिन्न में कैसे बदलेंगे, नौ एक, इसका बटा एक कर सकते हैं। चलिए अब आगे करते हैं, दशमलव को हटाएंगे, दशमलव के दाईं तरफ कितने अंक थे, तीन अंक थे, एक दो तीन अंक थे, इसलिए हर में तीन जीरो बढ़ाना होगा। अब आप देखिए यहाँ ये संख्या तीन हज़ार छः सौ इक्यानवे ये एक हज़ार से कट रही है कि नहीं कट रही है, तो यहाँ हम देख रहे हैं कि नहीं कट रही है भाई, ना तो दो से कट रही है, ना तो तीन से कट रही है, ना पाँच से कट रही है, हो सकता है किसी संख्या से कट रही हो। अगर आप देखिए अगर कट रही है तो काट दीजिए, नहीं अगर कट रही है तो वहीं छोड़ दीजिए। तो क्या है ये, ये दशमलव भिन्न साधारण भिन्न में बदली जा चुकी है।
तो दोस्तों मुझे आशा है कि मेरा ये वीडियो आपके समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल GYAN KA SAGAR को आप सब्सक्राइब करिए। दोस्तों हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ हम कहते हैं जय हिंद, जय भारत।